Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों मैं Kamalesh vishwakarma. दोस्तों आप सभी कैसे हो? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स आप लोग सोच रहे होंगे कि ITI cat का तो एग्ज़ाम भी हो गया और इसका रैंक कार्ड भी आ गया, लेकिन दोस्तों इसका Merit list क्यों नहीं आ रहा है अभी तक और इसका काउंसलिंग कब तक होगा। तो फ्रेंड्स आज मैं अपने इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आपका काउंसलिंग बिहार आईटीआई का अभी तक क्यों नहीं हो रहा है और इसका Merit list कब तक आएगा, मैं दोस्तों अपने इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स आप लोग मेरे वीडियो को पूरा देखिए, तभी दोस्तों आपको मालूम हो पाएगा कि आपका ITI cat का काउंसलिंग अभी तक क्यों नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स मैं हर रोज़ अपने चैनल पर ऐसा ही वीडियो और आईटीआई संबंधित न्यूज़ एवं अनेक जानकारी अपने चैनल के माध्यम से आप तक लाता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो सबसे पहले पाने के लिए नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को Subscribe कर लें और बगल में दिए गए bell आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि फ्रेंड्स हमारे अगले वीडियो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले और बहुत जल्द पहुंचता रहे। और फ्रेंड्स आप लोग बेल आइकन प्रेस करते समय इसे ऑल पर क्लिक करें ताकि दोस्तों मैं जब भी ऐसा ही वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो फ्रेंड्स आइए हम लोग जानते हैं। आप लोग देख पा रहे हैं ये आपका हिंदुस्तान एक्सक्लूसिव का न्यूज़पेपर है और ये पटना का है, ठीक है दोस्तों। और आपका इसमें दिया है स्वीकृति सीटों से तीस फीसदी अधिक दाखिला लेने पर लगी रोक। जी हाँ दोस्तों, आप लोग सही सुन पा रहे होंगे कि स्वीकृति सीटों से तीस फीसदी अधिक दाखिला लेने पर लगी रोक। और आपका इसमें दिया है आईटीआई नहीं ले सकते सीटों से अधिक दाखिला। जी हाँ दोस्तों, अब आपका आईटीआई नहीं ले सकते सीटों से अधिक दाखिला। और दोस्तों आपका इसमें दिया है कि औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान आईटीआई में अब स्वीकृति सीटों से अधिक दाखिला नहीं होगा। अब तक आईटीआई में सुपर न्यूमेरी व्यवस्था के तहत मंजूर सीटों से अधिक दाखिला लिया जा रहा था, लेकिन केंद्र सरकार ने आदेश जारी कर दाखिले की नई व्यवस्था पर रोक लगा दी है। हालांकि नए आदेश में अब तक आईटीआई में जितनी सीटों पर दाखिला हो रहा था उतनी सीटों की अस्थायी मंजूरी दे दी गई है और इस नियम पर आईटीआई में तीस फीसदी सीटों की अस्थायी वृद्धि हो गई है। और दोस्तों आपका इसमें दिया है कि श्रम संसाधन विभाग के अधिकारियों के अनुसार अब तक की व्यवस्था में अगर किसी विषय यानी ट्रेड में दस सीट है तो वे बारह छात्रों का एडमिशन ले रहे थे और जिस ट्रेड में बारह सीट है उसमें सोलह छात्रों का एडमिशन हो रहा था और जिस ट्रेड में सोलह सीट है उसमें बीस छात्रों का एडमिशन हो रहा था और जिस ट्रेड में बीस सीट है उसमें चौबीस छात्रों का दाखिला हो रहा था। ठीक है दोस्तों, जैसे आपका किसी आईटीआई में अगर दस सीट है तो उससे अधिक यानी बारह छात्रों का एडमिशन हो रहा था और इसके पीछे तर्क यह था कि अगर दाखिला लेने के बाद कोई छात्र दो साल के पहले ही पढ़ाई छोड़ दे तो आईटीआई संचालकों को कोई नुकसान नहीं होता था, बल्कि संचालकों को लाभ हो जाता था। ठीक है दोस्तों, लेकिन इस व्यवस्था में कई तरह के अनियमितता की शिकायतें आ रही थी। राज्य से लेकर केंद्र सरकार तक यह शिकायत पहुंची कि मंजूर सीट से अधिक दाखिला लेने में कई तरह के खेल हो रहे हैं और इस खेल में विभाग से लेकर आईटीआई संचालक तक शामिल होते हैं। बदले में एडमिशन लेने वाले से मोटी रकम की वसूली होती है और इस खेल पर रोक लगाने के लिए केंद्र सरकार ने पिछले दिनों में एक आदेश जारी किया था कि कहा कि अब मंजूरी से अधिक अब तक हो रहे दाखिले के अनुसार आईटीआई की सीटें बढ़ा दी गई है और इस कारण सभी आईटीआई में तीस फीसदी तक सीटें बढ़ गई है। और पुराने नियम के अनुसार दो वर्षीय पाठ्यक्रम में सरकारी एक सौ उनचास आईटीआई में छब्बीस हज़ार आठ सौ सीटें सालाना है, जबकि एक हज़ार बासठ प्राइवेट आईटीआई में लगभग दो लाख सीटें हैं। और नए नियम में इस समय अब तक अस्थायी कर दिया है। बढ़ी हुई सवर्णों में दस फीसदी सीट भी शामिल हो गए हैं। ठीक है दोस्तों, और आप लोग इधर देख पा रहे हैं आपका एक सौ उनचास सरकारी आईटीआई बिहार भर में है और छब्बीस हज़ार आठ सौ सीटें इन आईटीआई में शामिल हैं और एक हज़ार बासठ निजी आईटीआई राज्य में हैं। और आप लोग नई व्यवस्था भी देख सकते हैं, स्वीकृति सीटों से तीस फीसदी अधिक दाखिला लेने पर लगी रोक और केंद्र ने सुपर न्यूमेरी व्यवस्था को समाप्त करने का पत्र भी जारी कर दिया है। और आप लोग इधर देख पा रहे हैं दोस्तों, इस तरह बड़ी सीटें। आपका दोस्तों बिहार आईटीआई का काउंसलिंग अभी तक नहीं हो रहा है, इसलिए कि आपका जो आईटीआई का सीट है वो बढ़ा दिया गया है। ठीक है दोस्तों, आप लोग अपना सीट इसमें देख सकते हैं, जैसे टर्नर व मैकेनिस्ट में 12 से 20 mechanic diesel motor tools tool एवं ड्राई मेकर लिफ्ट और केमिकल प्लांट में 16 से 24, तो ऐसी मैकेनिक व टेक्नीशियन ट्रेड में 20 से 24 सीट कर दी गई है। और जबकि बाकी ट्रेडों में 10 से 12 और 12 से 16 और 16 से 20 और 20 से 24 सीटें हो गई हैं। ठीक है दोस्तों, ये आप लोग के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि दोस्तों आपका बिहार iti cat के जो आईटीआई में दोस्तों सीट है वो बढ़ा दिया गया है, इससे आप लोग को फ़ायदा होगा। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि मेरा वीडियो आप लोग को कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और इसे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं कि मेरा वीडियो आप लोग को कैसा लगा। और दोस्तों नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि फ्रेंड्स हमारे अगले वीडियो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले और बहुत जल्द पहुंचता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।